Hello students, class eleventh का जो चैप्टर 12 हमने स्टार्ट कर रखे हैं introduction to three dimensional geometry, उसकी exercise 12.2 आज इस लेक्चर में हम स्टार्ट कर रहे हैं और इसी लेक्चर में इस एक्सरसाइज को कंप्लीट कर देंगे। इस एक्सरसाइज का बेसिक ज़्यादा कुछ नहीं है, जैसे आप टेंथ क्लास में दो पॉइंटों के बीच की डिस्टेंस फाइंड करते थे, अगर आप उन, आपको उन दोनों पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट मालूम होते थे तो अगर एक के कोऑर्डिनेट x one y one और दूसरे के एक्स टू वाई टू होते थे तो उस केस में आप डिस्टेंस कैसे निकालते थे, अंडर रूट के अंदर x two minus x one square plus y two minus y one whole square, है ना। इस फॉर्मूले से आपने डिस्टेंस निकाली थी दो पॉइंट के बीच की। और यहाँ पे अब की बार तीसरा जो कोऑर्डिनेट है z, उसको भी इंक्लूड कर लिया, है ना। तो उस केस में फॉर्मूला क्या बनेगा, under root x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square के साथ आपको ऐड करना है रूट के अंदर z two minus z one whole square. इसको मैं प्रूव इसलिए नहीं करवा रहा कि आपकी बुक में जो इसका डेरिवेशन दे रखा है वो आप खुद से ड्राइव कर सकते हो। दो पॉइंट लोगे पहले, उनसे परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे किसी तीसरे प्लेन पर, एक्स वाई प्लेन पर, जैसे आप परपेंडिकुलर ड्रॉप कर रहे हो, ठीक है ना। तो अगर आप उसको देखोगे तो देखते ही आपको तुरंत समझ में आ जाएगा कैसे इसने ड्राइव कर रखा है, ठीक है। तो ज्यादा उसमें बताने की कुछ नहीं थी, इसलिए मैंने इसी बेसिक को छोड़ा है, बाकी और सभी चैप्टर्स का मैं बेसिक साथ के साथ करवाता आ रहा हूं, ठीक है। तो यहां पे हम डिस्टेंस फाइंड कर रहे हैं, ओके, इन दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस। अगर मैं इसको पॉइंट पी लेट कर लूं और इसको क्यू लेट कर लूं तो मेरे को पी, पी क्यू फिर फाइंड करनी होगी, ओके। solution, तो यहां पे पी पॉइंट ले लिया मैंने टू थ्री फोर और क्यू पॉइंट है मेरे पास minus one two minus three, ठीक है। तो मैं फॉर्मूला अप्लाई करूं डिस्टेंस पी क्यू, उसके लिए रूट, ये जो फॉर्मूला है हमारे पास 3D में डिस्टेंस फॉर्मूला फाइंड करने का, वो डिस्टेंस फाइंड करने के दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस कैसे फाइंड करते हैं, वो फॉर्मूला है x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square plus z two minus z one whole square, okay. अब इसमें आपको ये वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है। अगर P जो पॉइंट है ना उसके कोऑर्डिनेट आप x one y one z one let कर रहे हो तो इसके कोऑर्डिनेट आपको x two y two z two let करने चाहिए, ठीक है। तो डिस्टेंस पी क्यू क्या हो जाएगी, एक्स टू क्या है मेरे पास, इसको वन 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 इसको टू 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 लेट कर रहा हूं, है ना। तो x two minus x one minus one minus two minus three minus three का square nine plus y two minus y one two minus three minus one minus one का square one plus z two minus z one minus three minus four minus seven उसका स्क्वायर फोर्टी नाइन। अब इनको ऐड कर लो, कितना हो गया fifty nine, under root fifty nine units.
ये इसका आंसर हो जाएगा। ये फर्स्ट पार्ट हमने किया। सेकंड पार्ट को देखो, सेकंड में क्या है, फोर थ्री माइनस सिक्स और ये, इसको मैं ए पॉइंट लेट कर लेता हूं, फोर थ्री माइनस सिक्स और बी पॉइंट हमारा minus two one minus three, ठीक है। अब मैं distance formula अप्लाई करूं, फॉर्मूला बार बार अप्लाई नहीं करूंगा, यही फॉर्मूला काम में लेना है मेरे को, है ना। तो ए बी क्या आएगी, इसको मैं एक्स वन वाई वन और जेड वन, इसको x two y two z two let कर रहा हूं, ठीक है। तो x two minus x one minus two minus four minus six, उसका square plus thirty six plus y two minus y one, one minus three minus two और उसका square plus four plus z two minus z one minus three और माइनस माइनस प्लस सिक्स, तो प्लस थ्री उसका स्क्वायर नाइन, कितना हो गया फोर्टी और नाइन फोर्टी नाइन, बारह आएगा तो सेवन यूनिट, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। थर्ड को देखो, थर्ड में क्या बोल रहे हैं, ये दो पॉइंट आपके पास, ये मान लो ए बी मान सकते हो, हर एक पार्ट में ए और बी मान सकते हो, एक्स वाई मान सकते हो, कुछ भी लेट कर लो आप, है ना। अब की बार मैं सी और डी लेट कर लेता हूं। सी पॉइंट है मेरे पास वन थ्री फोर और डी पॉइंट के कोऑर्डिनेट है मेरे पास माइनस वन सिक्स टेन। मेरे को सी और डी के बीच की डिस्टेंस निकालनी है, यानी डिस्टेंस सी डी। तो डिस्टेंस सी डी कैसे फाइंड करूं, फॉर्मूले से। और फॉर्मूला क्या कहते हैं, ये अगर x one y one z one और ये अगर x two y two z two है तो x two minus x one minus one minus one minus two minus two का square four plus y two minus y one six minus three three उसका square nine plus z two minus z one ten minus six ten minus four six उसका स्क्वायर थर्टी सिक्स, कितना है forty plus nine forty nine, बारह आएगा तो सेवन यूनिट्स। ओके, फोर्थ को देखो, फोर्थ में अब की बार मैं इनको एक्स और वाई लेट कर लेता हूं। तो एक्स पॉइंट के कोऑर्डिनेट है मेरे पास वन माइनस थ्री फोर और जो वाई पॉइंट है मेरे पास उसके कोऑर्डिनेट भी हैं minus two one minus three. Okay, अब मैं डिस्टेंस फाइंड कर पाऊंगा एक्स वाई की, कितनी आएगी, x two minus x one minus two minus one minus three उसका स्क्वायर करो nine plus one minus minus three तो प्लस हो जाएगा ना, one plus three four, four square sixteen, minus three minus four minus seven उसका स्क्वायर फोर्टी नाइन, कितना हो गया फोर्टी नाइन, ये कितना है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव इसमें ऐड करो सेवेंटी फाइव, इसको ट्वेंटी फाइव इंटू थ्री लिख सकते हैं, बारह आएगा तो फाइव रूट थ्री यूनिट्स, ये इसका आंसर हो जाएगा। फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट। यहां पे एक मिस्टेक हुई है मेरे से, जो वाई कोऑर्डिनेट है ना, वो वाई कोऑर्डिनेट क्या था हमारे पास माइनस फोर वन टू था और मैंने क्या ले लिया minus two one minus three ले लिया, ये वाला ले लिया, ये लेना था, कोई बात नहीं, आप इसका समझ गए हो बेसिक क्या था ना, ठीक है, कर लेना खुद करेक्शन कर लेना। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड।
सेकंड क्वेश्चन में ब्लर हो रहा है, ये लो, ओके। सेकंड में बोल रखे इसने, if the distance between the points A and A is A, find the value of A. ठीक है, देखो दो पॉइंट है, इनके बीच की डिस्टेंस हमको गिवन है कितनी, 5। तो दो पॉइंट के बीच की डिस्टेंस कैसे निकालते हैं, अंडर रूट, अगर मैं इसको x one y one z one let करूं और इसको x two y two z two let करूं तो x two minus x one यानी one minus a whole square plus minus one minus two minus three उसका square nine plus one minus one zero, वो तो जीरो ही आएगा। और वो जो डिस्टेंस आई दोनों के बीच की वो कितनी है, 5 है। बोथ साइड आप स्क्वायर कर दो तो कितना आएगा, one minus a whole square plus nine, इधर स्क्वायर किया रूट हट गया, इधर स्क्वायर करेंगे 25 आएगा। वन माइनस ए स्क्वायर ये प्लस नाइन इधर आके माइनस नाइन हो जाएगा। ठीक है, one minus a whole square equal sixteen. Okay, one minus a square हटाएंगे रूट तो बाहर आएगा तो प्लस माइनस फोर बन के आएगा, या तो प्लस फोर या माइनस फोर। ठीक है, अब अगर मैं x ये one minus a equal plus four लेता हूं, दो केस है मेरे पास, या फिर one minus a minus four लूं, तो यहां से मेरे को ए की दो वैल्यू मिलेंगी। क्या क्या मिलेंगी, पहले वन को ट्रांसफर कर दो, माइनस ए इक्वल फोर और ये इधर आके माइनस वन हो जाएगा, यहां पे भी minus a as it is minus four इधर आके माइनस वन हो जाएगा। सोल्व करो, माइनस ए इक्वल थ्री और यहां से minus a equal minus five, यहां से बोथ साइड माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, तो ए इक्वल प्लस फाइव और यहां पे माइनस साइन से मल्टीप्लाई करो तो ए की वैल्यू क्या आएगी, माइनस थ्री, इसको माइनस से किया प्लस, इसको माइनस से किया माइनस थ्री। ठीक है, तो माइनस थ्री और फाइव प्लस फाइव, ठीक है, ये दो ए की वैल्यूज होंगी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है, इसमें क्या बोल रखे है इसने, find the coordinates of points on y axis. Okay, y axis की बात कर रहे हैं, है ना, और 12.1 एक्सरसाइज के बेसिक में हम पढ़ चुके हैं, अगर वाई एक्सिस पर कोई पॉइंट लाई करता है वाई एक्सिस पर, तो उस केस में एक्स और जेड कोऑर्डिनेट जीरो होते हैं। ठीक है, which are at a distance of root twenty one from this point. इस पॉइंट से वाई एक्सिस पर जो भी पॉइंट है ना उसकी डिस्टेंस रूट ट्वेंटी वन है। ठीक है, तो उस वाई एक्सिस पर जो पॉइंट था उसके कोऑर्डिनेट हमको फाइंड करने हैं। ठीक है, तो मैं लेट कर लेता हूं, लेट पी जिसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, एक्स जीरो वाई एक्सिस पर है तो वाई कुछ तो होगा ना, उसको मैं वाई ले लेता हूं, और जेड वाई एक्सिस पर जेड भी जीरो होते हैं। Be required point on y axis. Okay, अब ये जो पॉइंट है ना, इसको ए लेट कर लेता हूं मैं, है ना, 1 3 2 गिवन पॉइंट, ठीक है। इस पॉइंट ए से मेरे को इस पॉइंट पी की डिस्टेंस दे रखी है रूट ट्वेंटी वन, मतलब पी ए डिस्टेंस कितनी है, रूट ट्वेंटी वन है। तो distance formula अप्लाई करो, इन दोनों से डिस्टेंस फाइंड करो, वो क्या है, रूट वन माइनस जीरो। अगर इसको X one Y one Z one let करूं, इसको X two Y two Z two let करूं, तो X two minus X one, one minus zero one, उसका स्क्वायर करो one, plus Y two minus Y one, three minus Y whole square, plus Z two minus Z one, two minus zero two, उसका स्क्वायर फोर, इक्वल गिवन है हमको रूट ट्वेंटी वन, बोथ साइड स्क्वायर कर दो, रूट हट जाएगा, है ना। तो क्या मिलेगा, रूट हटा दो इनका, फोर प्लस वन फाइव और plus three minus Y whole square और इधर ट्वेंटी वन, बोथ साइड हमने स्क्वायर किया था ना, ठीक है। इस फाइव को ट्रांसफर कर दो इधर, तो three minus Y whole square equal sixteen, इसका मतलब थ्री माइनस वाई किसके इक्वल, वो ही प्लस माइनस फोर की इक्वल आएगा, रूट करोगे ना, ठीक है। तो यहां पे भी दो केस बन रहे हैं, केस फर्स्ट और केस सेकंड। केस फर्स्ट क्या बन रहा है, इसकी वैल्यू प्लस फोर की इक्वल हो, केस सेकंड क्या बन रहा है, इसकी वैल्यू माइनस फोर की इक्वल हो, ठीक है। तो केस फर्स्ट में क्या लिखूं, three minus y equal plus four, case second में three minus y equal minus four. तो यहां से y की वैल्यू फाइंड करोगे तो क्या आएगी, थ्री माइनस फोर यानी माइनस वन, और यहां से क्या आएगी, थ्री प्लस फोर यानी सेवन, ठीक है। y की वैल्यू आ गई है ना, तो वो जो पॉइंट है रिक्वायर्ड पॉइंट क्या होगा, या तो होगा जीरो कोमा वाई की positive value minus one, sorry y की ये वाली वैल्यू माइनस वन और जीरो, या फिर ये होगा जीरो कोमा वाई की दूसरी वैल्यू ये, ठीक है। ये दोनों पॉइंट हमारे आंसर होंगे। नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर फोर है, फोर्थ में इसने बोल रखा है कि ये जो पॉइंट्स हैं ये कोलिनियर है, ये हमको प्रूव करना है। कोलिनियर का मतलब है एक ही लाइन पर लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो फर्स्ट जो पार्ट है उसमें मैंने इस पॉइंट को ए, इसको बी और इसको सी नोट कर लिया, लेट कर लिया मैंने, ठीक है। तो यहाँ पे कोलिनियर कैसे चेक करते हैं, किन्हीं भी दो पॉइंट, मतलब कोई भी, जैसे ये तीन पॉइंट हमने लिए ए बी और सी, तो इन तीन पॉइंट से हम तीन डिस्टेंस निकाल पाएंगे, ए की बी से डिस्टेंस, बी की सी से डिस्टेंस और ए की सी से डिस्टेंस, ठीक है। तो उनमें से किन्हीं भी दो को ऐड करने पर वो तीसरे डिस्टेंस के इक्वल आ जानी चाहिए। ये वाला केस ब्लर हो रहा है यहां पे देखो, यहां पे कोई एक पॉइंट ए है, यहां पे कोई एक पॉइंट बी है, यहां पे कोई एक पॉइंट सी है, ये कोलिनियर है, मतलब एक ही लाइन पर है। इसका मतलब इसको और इसको प्लस करूं तो वो ए सी इसके इक्वल आएगा। कब? जब ये एक ही लाइन पर है ना, उस केस में, यानी कोलिनियर है उस केस में, ठीक है। तो ये हमको अभी फिक्स नहीं पता कि ए यहां पे ही है, बी यहां पे और सी यहां पे है, हो सकता है सी बीच में हो, है ना, कुछ भी हो सकता है। तो इसके बारे में एग्जैक्ट हम ये नहीं कह सकते कि A B plus B C equal A C होगा, ये हम फिक्स नहीं बता सकते जब तक हम डिस्टेंस ना निकाल लें, ठीक है। तो हमको तो तीनों डिस्टेंस निकालनी पड़ेगी पहले, ए बी, बी सी और ए सी, ओके। तो पहले मैं ए बी डिस्टेंस निकालता हूं, distance formula अप्लाई करके फटाफट कर दूं। Two minus one one plus five minus two nine plus one plus one four, root fourteen. अब निकालो distance B C, zero minus two four minus one minus five thirty six minus three minus one sixteen, fifty six, ठीक है। अच्छा, और यहां से देखो इसको मैं लिख सकता हूं ना फोर्टीन इंटू फोर यानी टू रूट फोर्टीन, ठीक है। ब्लर हो रहा है, बीच में बीसी है, ज्यादा और कुछ नहीं है बीसी के अलावा, है ना। नेक्स्ट देखो ए बी बी सी और ए सी, ए सी डिस्टेंस निकाल रहा हूं मैं, वन और थ्री नाइन और क्या आएगा minus three plus one two square four root fourteen. अच्छा, अब हम क्या करते थे, किन्हीं भी दो छोटी वाली डिस्टेंस को प्लस करते थे और वो बड़ी वाले के इक्वल आ जानी चाहिए। तो ये बड़ी है इन दोनों से, इससे भी और इससे भी, तो दोनों छोटे वाले को प्लस कर लो, इसके इक्वल है क्या, हेयर बिल्कुल है root fourteen root fourteen two time root fourteen. तो क्या लिखेंगे, A B plus B C equal, sorry A B plus A C, A B plus A C एक तरफ और बी सी एक तरफ, है ना, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ए बी और सी कैसे पॉइंट है, कोलिनियर पॉइंट है, यानी जो पॉइंट ए है वो अब की बार बीच में है, यहां पे बी है, यहां पे सी है, बी ए यानी ए बी और ए सी, ए बी और ए सी, ए बी और ए सी को ऐड कर रहे हैं तब हमारा बी सी के इक्वल आ रहा है, ठीक है। अच्छा, तो क्या लिखें, ए बी कोमा है बीच में and C are collinear points, hence prove, ठीक है। अब इसके सेकंड पार्ट को देखते हैं। सेकंड पॉइंट, सेकंड पार्ट में आपको जो पॉइंट दे रखे हैं उनको मैं पी क्यू आर लेट कर लेता हूं। पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट है मेरे पास two minus one three, Q के पॉइंट है मेरे पास फोर थ्री वन और आर के पॉइंट है मेरे पास थ्री वन टू, ठीक है। तो यहां पे डिस्टेंस निकालो, पी क्यू डिस्टेंस पहले, तो पी क्यू डिस्टेंस क्या आएगी, फोर माइनस टू निकाल लेता हूं मैं फटाफट, फोर माइनस टू फोर और three plus one sixteen, one minus three four, रूट ट्वेंटी फोर। अब क्यू आर निकालो, थ्री माइनस फोर वन और one minus three four, two minus one one, root six. और क्या बच गया, P R, distance P R, three minus two one, one minus one minus minus plus one two four और टू माइनस थ्री वन, कितना आया रूट सिक्स। और ये क्या है, इसको क्या लिखें, इसको लिख सकते हैं फोर इंटू सिक्स, फोर बाहर आएगा तो टू और रूट के अंदर सिक्स बचा रहा। इन दोनों को प्लस कर रहे हैं तो इसके इक्वल आ रहा है। Here Q R plus P R equal P Q, मतलब आर जो पॉइंट है वो बीच में है, ठीक है, इस टाइप से। यहां पे आर है, यहां पे पी है, यहां पे क्यू है। पी आर और क्यू आर को ऐड कर रहे हैं, पी आर और क्यू आर को ऐड कर रहे हैं, ठीक है, तो पी क्यू की इक्वल आ रही है। ओके, इसका मतलब Q, P Q and R are collinear points, hence prove. अब देखते हैं नेक्स्ट जो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है उसको। तो फिफ्थ क्वेश्चन में क्या बोल रखा है इसने, दो पार्ट है इसमें। शो दैट द पॉइंट्स ये, ये एंड ये are the vertices of an equilateral triangle. मतलब अगर मैं इसको ए, इसको बी और इसको सी लेट करूं तो जो हमारी साइड होगी, मतलब उस ट्रायंगल की जो साइड होगी ए बी, बी सी और ए सी तीनों इक्वल आनी चाहिए। यानी इस पॉइंट की इससे डिस्टेंस, इस पॉइंट की इससे डिस्टेंस और इस पॉइंट की इससे डिस्टेंस तीनों इक्वल आनी चाहिए, ठीक है। तो इसको मैं ए, बी और सी लेट कर लेता हूं। ए है हमारे पास one minus one minus five, B है हमारे पास थ्री वन एंड थ्री और सी पॉइंट है नाइन वन माइनस थ्री, ठीक है। तो मैं डिस्टेंस निकालता हूं पहले A B distance, okay, distance formula apply करके three minus one two, two square four plus one minus minus one, तो one plus one two, two square four, three plus five हो जाएगा एट, सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर ये कितना है सेवेंटी टू हो गया, रूट सेवेंटी टू, ठीक है। अब दूसरी डिस्टेंस निकालो बी सी डिस्टेंस, तो डिस्टेंस बी सी कितनी आएगी देखो बी सी है ना, तो nine minus three six, six square thirty six plus zero और माइनस थ्री माइनस थ्री कितना आएगा वही सिक्स थर्टी सिक्स, मतलब रूट सेवेंटी टू। दो साइड तो इक्वल आ गई है। तीसरी ए सी निकालो, A C distance nine minus one six, sorry nine minus one eight, sixty four, one plus one two four plus इनको सोल्व करो तो प्लस टू स्क्वायर उसका स्क्वायर फोर, वही आ गया रूट सेवेंटी टू। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब A B and C are the vertices of an equilateral triangle. ठीक है, अब जो इसका सेकंड पार्ट है उसको देखो, उसमें न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं है, है ना। सेकंड पार्ट यहां पे ये जो पॉइंट है इसको मैं P ले लेता हूं, A B C। Q point जो है उसके कोऑर्डिनेट B, C और A हैं। R पॉइंट के कोऑर्डिनेट C, A, B है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं डिस्टेंस PQ निकालता हूं। PQ distance क्या आएगी देखो, B minus A whole square plus C minus B whole square plus A minus C whole square. ठीक है, PQ होगी, QR निकालो, QR C minus B, C minus B whole square plus A minus C, A minus C whole square plus B minus A, B minus A whole square. Check करो, C minus B whole square, A minus C whole square, B minus A whole square, ये दोनों इक्वल आ रही हैं, है ना। और PQ, QR और PR, PR distance और निकालो, डिस्टेंस PR क्या आएगी, P और R, तो C minus A, C minus A whole square plus A minus B, A minus B whole square plus B minus C, B minus C whole square, ये तीनों इनके इक्वल ही हैं। कैसे देखो, A minus B whole square करो या B minus A whole square करो, एक ही बात होती है ना। कैसे, यहां से मैं माइनस साइन कॉमन ले रहा हूं, है ना, तो माइनस साइन कॉमन ले लिया तो A प्लस का और C माइनस का हो गया। ठीक है, लेकिन उस माइनस का स्क्वायर करोगे तो पॉजिटिव आएगा। ठीक है, ऐसे यहां पे A माइनस बी में से मैं माइनस साइन कॉमन ले रहा हूं तो B पॉजिटिव A नेगेटिव, और जो माइनस साइन कॉमन लिया था उसका स्क्वायर की वजह से वो साइन पॉजिटिव में चेंज हो गया। ऐसे यहां पे C minus B whole square. अब देखो ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस तीनों इक्वल हैं, सेम है। ठीक है, तो क्या लिखें, hence P Q and R are the vertices of an equilateral triangle, hence proved. Next जो क्वेश्चन नंबर 6 है इसमें आपको बोल रखा है are the points A B and C the vertices of a right angle triangle A B C. इन तीन पॉइंट्स से जनरेट होने वाला जो ट्रायंगल है क्या वो राइट एंगल ट्रायंगल होगा, हमसे इसने पूछा है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं डिस्टेंस निकालता हूँ, तीनों डिस्टेंस हमको निकालनी होंगी और मैं स्क्वायर भी कर लेता हूँ इनके साथ के साथ, रूट हट जाएगा ना, क्योंकि hypotenuse square equal perpendicular square plus base square होता है। लेकिन यहाँ पे हाइपोटेनस कौन सी है, परपेंडिकुलर और बेस कौन सा है, हम अभी पता नहीं कर सकते। ठीक है, तो सबसे पहले मैं ए बी स्क्वायर निकालता हूँ, ए बी जो डिस्टेंस है उसका स्क्वायर है ना, तो रूट तो हट जाएगा, ten minus three seven, seven square forty nine, plus twenty minus six fourteen, fourteen square four, fourteen square two, sorry one ninety six और thirty minus nine twenty one, twenty one square four four one. अब इनको ऐड करो, कितना आ रहा है, इनको ऐड करने पर मिल रहा है नौ दस छः कैरी वन, और यहाँ पे उन्नीस बीस नौ और चार तेरह सत्रह अट्ठारह चार पाँच छः सिक्स एट सिक्स, कितना आ रहा है सिक्स एट सिक्स। पेन की क्या हो गया, ए बी स्क्वायर हो गया। अब बी सी स्क्वायर निकालो, डिस्टेंस बी सी उसका square twenty five minus ten fifteen square two two five plus minus forty one minus twenty minus sixty one और उसका स्क्वायर, तो सिक्सटी वन का स्क्वायर जो भी आएगा नहीं पता मेरे को क्या आएगा, बाद में कर लेंगे, plus five minus thirty twenty five इसका स्क्वायर सिक्स टू फाइव, ठीक है। अब इनको ऐड करने पर कितना है six two eight twenty five twenty five fifty और प्लस सिक्सटी वन स्क्वायर, ये तो करना ही पड़ेगा, आ रहा है three seven two one, three seven two one, ठीक है। अब इनको ऐड करते हैं, तो इनको ऐड करने पर रिजल्ट मिल रहा है फोर फाइव सेवन वन, ठीक है, ओके। अब जो तीसरी साइड है मतलब ए सी, उसका स्क्वायर निकालो, ए सी स्क्वायर। तो ए सी डिस्टेंस कैसे निकालते हैं, X two minus X one करके, ठीक है। स्क्वायर कर रहे हैं तो रूट हट गया उसका, twenty five minus three twenty two, twenty two square four eight four plus minus forty one minus six मतलब माइनस फोर्टी सेवन, उसका स्क्वायर करोगे तो आएगा तो प्लस में, लेकिन फोर्टी सेवन स्क्वायर आपको करना होगा फिर, है ना, okay. Plus five minus nine minus four इसका स्क्वायर सिक्सटीन, ठीक है। तो इनको ऐड करने पर तो आ रहा है फाइव हंड्रेड और फोर्टी सेवन स्क्वायर और करना पड़ेगा, आ रहा है two two zero nine, two two zero nine, okay. अब इनको ऐड करते हैं तो कितना आएगा टू सेवन जीरो नाइन, ठीक है। अब जो बड़ी वाली वैल्यू आ रही है वो कौन सी आ रही है, बड़ी वाली ये आ रही है, है ना। तो ये किसके इक्वल होनी चाहिए, इन दोनों के सम के इक्वल होनी चाहिए। तो चेक करो सिक्स प्लस नाइन फिफ्टीन, लास्ट में फाइव आना चाहिए, यहाँ पे फाइव है नहीं है, इसका मतलब जो बड़ी वाली डिस्टेंस है B C square not equal A B square plus A C square, ठीक है। हाइपोटेनस तो बड़ी होती है ना, अगर ये राइट ट्रायंगल के वर्टिसेस होते तो ये हाइपोटेनस बनती और इस रिलेशन को सेटिस्फाई करती, तो इस रिलेशन को तो ये सेटिस्फाई नहीं कर रही, इसका मतलब hence A B and C are not make a right angle triangle, right angle triangle. Okay, next देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7। क्वेश्चन नंबर 7 में इसने क्या बोल रखा है, show that the points 1 3 4 minus 1 6 10 minus 7 4 7 and minus 5 1 1। Okay, चार पॉइंट्स के कोऑर्डिनेट आपको दे रखे हैं, are the vertices of a rhombus. ये रोम्बस के वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट होंगे। तो रोम्बस के लिए क्या करना होगा हमको, उसकी प्रॉपर्टी हमको फॉलो करनी है ना। रोम्बस की प्रॉपर्टी क्या थी, उसकी चारों साइड इक्वल आनी चाहिए, ठीक है। तो पहले मैं चारों साइड इक्वल आती है या नहीं आती, शो प्रूव करना है ना, तो आनी चाहिए, ठीक है। तो इनको मैं ए बी सी और डी नाम दे लेता हूं। ए पॉइंट है मेरे पास जिसके कोऑर्डिनेट है 1 3 4, point B minus 1 6 10, point C minus 7 4 7 और point D minus 5 1 and 1। Distance निकालते हैं 1 बाई 1। ए बी डिस्टेंस क्या आएगी, डिस्टेंस फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं, minus one minus one minus two square four, six minus three three square nine, ten minus four six square thirty six, कितना आया सेवन, फोर्टी नाइन हो गया ना अंदर, ठीक है, सेवन आ गया बाहर। बी सी डिस्टेंस निकालो, distance B C minus seven plus one minus six square thirty six plus four minus six two square four, seven minus ten minus three square nine, ये भी सेवन आ गया। A C distance A B B C C D और डी है ना, तो सी डी या डी सी डिस्टेंस निकालो पहले। ओके, डिस्टेंस सी डी, तो C D distance minus five और प्लस सेवन हो जाएगा, तो two two square four, one minus four minus three square nine, one minus seven minus six square thirty six, ये भी सेवन आ रहा है। ओके, ए बी बी सी और सी डी। अब निकालेंगे चौथी साइड ए डी, ठीक है। तो ए डी डिस्टेंस से कैसे फाइंड करें, A D minus five minus one minus six इसका स्क्वायर थर्टी सिक्स। ओके, अभी भी ब्लर हो रहा है इधर, अब ठीक है। और दूसरा क्या, one minus three minus two minus two का square four, one minus four three three square nine, और ये कितना आएगा वही सेवन, ठीक है। अब चारों साइड तो इक्वल आ रही है, लेकिन चार साइड तो स्क्वायर में भी इक्वल होती है, है ना, हमको तो रोम्बस प्रूव करना है। तो चार साइड इक्वल आने के बाद हम इसके डायगोनल्स को और फाइंड करेंगे ना, तो इसके जो डायगोनल्स होंगे वो कौन कौन होंगे, ए सी और बी डी, वो दोनों अगर इक्वल आ जाते हैं तो वो स्क्वायर बन जाएगा, और इसके डायगोनल इक्वल नहीं आए तो वो रोम्बस बना रहेगा, क्योंकि इसकी चार साइड तो इक्वल है ना, ठीक है। तो अब हम डायगोनल्स निकाल रहे हैं, पहला डायगोनल ए सी, डिस्टेंस निकालो ए सी, माइनस सेवन और माइनस वन माइनस एट, और माइनस एट का square sixty four, four minus three one, one square one, seven minus four three, three square nine, कितना आया रूट सेवेंटी फोर। अगला डायगोनल जो, अगला डायगोनल जो बी डी है वो रूट सेवेंटी फोर नहीं आना चाहिए, है ना। सेवेंटी फोर नहीं आएगा तो हम बोल देंगे कि ए बी सी डी क्या है, रोम्बस है, ठीक है। अच्छा, अब बी डी डायगोनल देखो, बी और डी को माइनस फाइव प्लस वन हो जाएगा, six, sorry minus five plus one minus four उसका square sixteen, one minus six minus five उसका स्क्वायर ट्वेंटी फाइव, और one minus ten minus nine उसका स्क्वायर एटी वन, एटी वन तो अकेला यही आ गया, इससे तो बड़ा है, ठीक है। तो जो भी आएगा A C not equal B D, A C B D diagonal equal नहीं है लेकिन चारों साइड इक्वल है, इसका मतलब A B C D is a rhombus, hence prove, ठीक है। अब इसका जो सेवंथ, सेवंथ तो ये था, एट्थ क्वेश्चन देखते हैं। एट्थ में देखो क्या कह रखा है इसने, शो दैट द पॉइंट्स, ये चार पॉइंट्स है, ये स्क्वायर के वर्टिसेस है क्या, है ना। तो स्क्वायर के लिए क्या चेक करेंगे, सबसे पहले तो इसकी चारों साइड निकालेंगे, वो चारों इक्वल आनी चाहिए, और इसके जो डायगोनल है वो आपस में इक्वल आने चाहिए, है ना। जरूरी नहीं वो, जरूरी क्या, ये इसके इक्वल तो आ ही नहीं सकते, साइड के इक्वल तो डायगोनल हो ही नहीं सकते। क्यों, डायगोनल क्या है, अगर मैं स्क्वायर की बात करूं तो डायगोनल को मैं देखूं तो वो इसके और इसके, इससे और इससे बड़ा है, मतलब as a hypotenuse right triangle में, है ना। तो डायगोनल तो हमेशा बड़ा आएगा, लेकिन ये डायगोनल और ये डायगोनल ये दोनों आपस में इक्वल आने चाहिए, ठीक है। देखो तो सबसे पहले मैं इनको नाम दे देता हूं ए बी सी डी, ये जो वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट दे रखे ना ये वाले, इनको मैं ए बी सी और डी से रिप्रेजेंट कर लेता हूं, डिनोट कर लेता हूं। ए पॉइंट है मेरे पास वन वन वन, पॉइंट बी के कोऑर्डिनेट है minus two four one, C point है minus one five and five, और डी पॉइंट है मेरे पास टू टू फाइव, ठीक है। अब मैं निकालता हूं इसकी जो साइड्स हैं वो, यानी ए बी डिस्टेंस निकालते हैं, ए बी, ए बी डिस्टेंस कितनी आएगी देखो, minus two minus one minus three उसका square nine, four minus one three square nine, one minus one zero, कितना आया रूट एटीन। ओके, सिंप्लीफाई मत करो, हमको तो चेक करना है, सभी रूट एटीन आनी चाहिए। Okay, next B C, B C side को देखो अब, बी और सी, माइनस वन और minus minus plus two, one उसका square one, five minus four one उसका square one, five, five minus one four उसका स्क्वायर सिक्सटीन, कितना आया वही एटीन आ गया रूट के अंदर।
अब निकालो सी डी डिस्टेंस, जो तीसरी साइड है सी डी, उसको निकालो। ये डी है, D for dog. C D two plus one three square nine, two minus five three, minus three मतलब उसका स्क्वायर नाइन, और फाइव माइनस फाइव जीरो, वही आ गया रूट एटीन। अब इसकी लास्ट जो साइड बची हुई है ए डी, उसको और निकालो, वो भी रूट एटीन आनी चाहिए। A D two minus one one, one square one, two minus one one square one, five minus one four square sixteen, कितना आ गया, रूट एटीन आ गया। चारों साइड सेम आ रही है, है ना। अब मैं बात करता हूं इसके डायगोनल्स की, ठीक है, वो क्या क्या आएंगे, ए सी और बी डी। ओके, तो ए सी डिस्टेंस निकालो पहले। A C minus one minus one minus two square four, five minus one four, four square sixteen, five minus one four square sixteen, कितना हो गया ये ट्वेंटी थर्टी थर्टी टू। तो दूसरा वाला भी रूट थर्टी टू आना चाहिए। B D diagonal, B D two plus two four, four square sixteen, two minus four, two minus four minus two, minus two square four, five minus one four, four square sixteen, कितना वही आ रहा है, मतलब root thirty two. A C B D दोनों इक्वल है एंड चारों साइड इक्वल है। ए बी ये किसके इक्वल था, रूट थर्टी टू के इक्वल था, और जो side I A B B C C D और डी ए वो कितनी है, रूट एटीन है। आप देख सकते हो डायगोनल हमेशा बड़ा ही आता है, ठीक है, स्क्वायर में। अच्छा रेक्टेंगल में, रेक्टेंगल में भी बड़ा ही आता है। चारों साइड इक्वल है, दोनों डायगोनल आपस में इक्वल है। इसका मतलब ये क्या क्रिएट करके दे रहे हैं ए बी सी डी, ये स्क्वायर क्रिएट, क्रिएट करके दे रहे हैं, है ना। इसका मतलब hence A B C D is a square, hence prove. अब देखते हैं नाइन्थ क्वेश्चन को। नाइन्थ क्वेश्चन में इसने बोल रखा है so that minus one four and minus three is the circumcentre of the triangle formed by the points, these three points. Okay, देखो ये कह रहा है कोई एक ट्रायंगल है और उस ट्रायंगल के वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स आपको गिवन है, दे रखे इसने, है ना। क्या क्या है ये मान लेते ए है थ्री टू माइनस फाइव, यहां पे बी मान लेते हैं और वो है minus three eight minus five, और ये point C three two minus one, ठीक है। अच्छा अब ये कह रहा है कि ये जो ट्रायंगल है ना, इस ट्रायंगल का जो सरकम सेंटर है उसके कोऑर्डिनेट ये हैं। सरकम सेंटर ध्यान आए कुछ टेंथ क्लास में आपने कंस्ट्रक्शन वाला चैप्टर किया हो तो, ठीक है। सरकम सेंटर मतलब एक ऐसा सर्कल पास करते थे इस ट्रायंगल, जो इस ट्रायंगल के वर्टिसेस से पास हो, ऐसा ट्रायंगल मेजर करते थे जो इस ट्रायंगल के ऐसा सर्कल मेजर करते थे जो इस ट्रायंगल के वर्टिसेस से पास हो, इस टाइप से, ठीक है। और ये जो सेंटर होता था इस सर्कल का भी सेंटर होता था। इसका मतलब यहां से यहां तक की डिस्टेंस हम रेडियस लेते थे, तो ये डिस्टेंस ये भी रेडियस थी, ये डिस्टेंस भी रेडियस थी। इसका मतलब ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस सेम आनी चाहिए। और ये जो सेंटर है इसी को हम बोलते थे सरकम सेंटर, ठीक है। तो इसके कोऑर्डिनेट तो हमको मालूम है, ये वाला सपोज ये पॉइंट ओ है तो ओ के कोऑर्डिनेट आपको गिवन है minus one, four, minus three. तो ओ ए, ओ बी और ओ सी अगर ये तीनों डिस्टेंस इक्वल आ जाती हैं तो ये प्रूव हो जाएगा, ठीक है। तो मैं यहां पे क्या करूंगा, ओ ए, ओ बी और ओ सी को इक्वल प्रूव करूंगा। ओके, ओ ए डिस्टेंस निकालो, पहले लिख लो आप यहाँ पे ओ पॉइंट क्या है, minus one, four, minus three. Okay, A point के कोऑर्डिनेट हैं three, two, minus five. Point B के कोऑर्डिनेट है minus three, eight, minus five और पॉइंट सी के कोऑर्डिनेट हैं three, two, minus one. Blur हो रहा है लेकिन मैं बोल रहा हूं, है ना, अब एक हाथ मोबाइल पे होना चाहिए। ओके, देखो तो यहां पे मैं ओ ए डिस्टेंस निकालता हूं पहले। Distance O A under root three plus one हो जाएगा four, four square sixteen plus two minus four minus two square plus four minus five plus three, ये प्लस थ्री हो जाएगा ना माइनस करेंगे तो, तो minus two minus two square four कितना आया ट्वेंटी फोर रूट के अंदर। ओ ए आ गया, ओ बी ये भी ट्वेंटी फोर आना चाहिए रूट के अंदर। ओ बी निकालो, minus three plus one minus minus plus one हो जाएगा minus two square four, eight minus four four square sixteen minus five और ये हो जाएगा प्लस थ्री, कितना plus two sorry minus two minus two का स्क्वायर वही प्लस फोर, वापस से वही आ गया रूट ट्वेंटी फोर। अब निकालते हैं distance O C, O C three minus minus one तो three plus one four, four square sixteen, two minus four minus two उसका square four, minus one plus three हो जाएगा प्लस टू उसका स्क्वायर फोर, कितना आया वापस से रूट ट्वेंटी फोर। इसका मतलब ओ ए, ओ बी और ओ सी तीनों इक्वल आ रही हैं रूट ट्वेंटी फोर, है ना। इसका मतलब क्या बोले हम, ये जो ओ है ये इस ट्रायंगल का सरकम सेंटर है, hence O is circumcentre of triangle ABC, hence proved. Okay, next देखो टेंथ क्वेश्चन इसका। टेंथ क्वेश्चन में इसने बोल रखा है find the point on y axis which is equidistance from this two point, these two points. Okay, वाई एक्सिस की बात कर रहा है और वाई एक्सिस पर कौन जीरो होता है, एक्स और जेड जीरो होता है ना, ठीक है। तो उस वाई एक्सिस के कोऑर्डिनेट हमको फाइंड करने हैं, है ना। वाई एक्सिस पर जो पॉइंट हमने लिया उसके कोऑर्डिनेट फाइंड करने हैं और रिस्ट्रिक्शन क्या है कि वो जो पॉइंट है वो इससे और वही पॉइंट इससे इक्वल डिस्टेंस पे है, ठीक है। तो इसको मैं लेट कर लेता हूं, let required point is X zero, Y कुछ ना कुछ होगा और जेड जीरो, किस पर, वाई एक्सिस पर, ठीक है। तो मेरे को अगर वाई की वैल्यू मिल जाए तो आंसर मेरे को मिल जाएगा, ठीक है। अब ये पॉइंट मैं ए लेट कर लेता हूं, है ना, और ये मैं पी लेट कर लेता हूं। ए पॉइंट क्या है, थ्री वन टू, और इसको मैं बी लेट कर लेता हूं five five two. According to question क्या बोल रखे इसने, ये जो वाई एक्सिस पर जो पॉइंट है ना, इसकी पॉइंट ए से डिस्टेंस और इसी की पॉइंट बी से डिस्टेंस इक्वल है, P A equal P B, ठीक है। तो डिस्टेंस पी ए और डिस्टेंस पी बी इक्वल है तो इनका स्क्वायर भी इक्वल होगा। स्क्वायर करने से फायदा ये हुआ कि इनका रूट हट जाएगा, ठीक है, ओके। तो मैं पी ए डिस्टेंस निकालता हूं, उसका स्क्वायर मतलब विदाउट रूट, पी ए तो क्या लिखूं, थ्री माइनस जीरो मतलब थ्री, उसका square nine plus one minus Y whole square plus two minus zero मतलब टू, उसका square, okay. P A distance आ गई है इक्वल पी बी, तो पी बी क्या थी, उसका स्क्वायर है तो रूट हटा के लिखूंगा मैं, फाइव माइनस जीरो ट्वेंटी फाइव, मतलब उसका स्क्वायर करेंगे ना ट्वेंटी फाइव, और five minus Y whole square plus two minus zero यानी फोर स्क्वायर करेंगे तो ये फोर से फोर कैंसिल, ठीक है। अब इनको एक्सपेंड कर लो, नाइन प्लस कितना आएगा, A minus B whole square है, A square plus B square minus two A B, यहां पे twenty five plus twenty five plus Y square minus ten Y, Y square भी कैंसिल हो गया, ओके। तो यहां पे माइनस टेन वाई इधर आएगा तो plus ten Y plus ten Y minus two Y plus eight Y, ये कितना हो गया टेन, ये कितना फिफ्टी, फिफ्टी माइनस टेन फोर्टी, तो वाई की वैल्यू क्या आई, फाइव आई, है ना। सो रिक्वायर्ड पॉइंट इज क्या है, ये वाला पॉइंट जीरो कोमा वाई, वाई क्या है फाइव कोमा जीरो, ठीक है, जीरो फाइव जीरो रिक्वायर्ड आंसर होगा, ओके। नेक्स्ट देखते हैं इलेवेंथ, देखो इलेवेंथ में इसने क्या बोल रखा है हमको, find the perpendicular distance of the point P. इस पॉइंट की परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड करनी, कहां से, from the coordinate axis, X axis से इस पॉइंट की डिस्टेंस, वाई से इसकी डिस्टेंस और जेड से इसकी डिस्टेंस हमको निकालनी है, है ना। तो पॉइंट पी हमको गिवन है जिसके कोऑर्डिनेट है A B and C. X axis, okay, तो coordinate of X axis, coordinate of X axis उसको मैं ए लेट कर लेता हूं। क्या होंगे, एक्स एक्सिस पर वाई और जेड जीरो होते ना, ठीक है, तो एक्स कोऑर्डिनेट तो होगा ना कुछ, तो उस एक्स कोऑर्डिनेट को मैं क्या लेट करूं, सपोज मैं लेट कर लेता हूं, क्या लेट करूं पता लग जाएगा ना, ठीक है। एक्स वाई जेड प्लेन में ये पॉइंट है, तो एक्स एक्सिस से उसकी डिस्टेंस क्या है ए, तो उसका कोऑर्डिनेट हो जाएगा A zero zero. Okay, coordinates, coordinate of Y axis, अगर P point X Y Z plane में है तो इसको देखकर हम वाई के, वाई एक्सिस के कोऑर्डिनेट बता पाएंगे। वाई एक्सिस पर एक्स जीरो होता है, जेड जीरो होता है, और वाई कोऑर्डिनेट क्या आएगा, जो इस पी का वाई कोऑर्डिनेट है मतलब बी आएगा, ठीक है। कोऑर्डिनेट ऑफ जेड एक्सिस उसको मैं सी लेट कर रहा हूं, है ना, तो इसका सी कोऑर्डिनेट क्या आएगा, जीरो कोमा जीरो, मतलब उस पर एक्स और वाई जीरो होते हैं, किस पर, जेड एक्सिस पर। और जेड कोऑर्डिनेट क्या होगा, यहां से देखो सी, ओके। अब इस पी पॉइंट की ए से डिस्टेंस, पी पॉइंट की बी से और पी पॉइंट की सी से डिस्टेंस निकालनी है, मतलब पी ए, पी बी और पी सी, ये हमको फाइंड आउट करना है, ठीक है। तो डिस्टेंस पी ए निकालो, root A minus A zero, छोड़ो उसको, मारो गोली, B minus zero, B minus zero square मतलब B square plus C minus zero square मतलब सी स्क्वायर, डिस्टेंस पी आ गई। अब पी बी डिस्टेंस निकालो, ए माइनस जीरो स्क्वायर मतलब A square, B minus B zero हटाओ, C minus zero square C square, और पी ए हो गया, पी बी हो गया। अब निकालते P C distance, A minus zero मतलब A square, B minus zero मतलब B square, C minus C हटाओ, ठीक है। तो वो जो तीनों डिस्टेंस आई वो क्या क्या आई, पी ए, पी बी और पी बी। इस पॉइंट की इसके कोऑर्डिनेट एक्सिस से डिस्टेंस, एक्स से डिस्टेंस ये है, वाई से डिस्टेंस ये है, जेड से डिस्टेंस ये है, ओके। अब देखते हैं next question number 12, find the locus of the point which is equidistant from this and this points. Okay, देखो कोई एक पॉइंट है, वो पॉइंट इससे जितनी डिस्टेंस पे है उतनी डिस्टेंस उस पॉइंट की इस पॉइंट से। अब वो पॉइंट क्या है, एक्स वाई जेड प्लेन में है ना, कोई ना कोई तो कोऑर्डिनेट होगा उसका, है ना। तो उस पॉइंट को मैं लेट कर लेता हूं, उसके coordinate x comma y comma z. Okay, let वो पी पॉइंट है जिसके कोऑर्डिनेट एक्स वाई जेड है, बी रिक्वायर्ड पॉइंट।
मतलब इस, ये ऐसा पॉइंट है जिसकी इससे डिस्टेंस इससे डिस्टेंस इक्वल है, ठीक है। Required R E Q U I R E D point, ठीक है। देखो तो इसको मैं ए लेट कर लेता हूं 0 2 3, और इसको मैं बी लेट कर लेता हूं 2 minus two one. According to question क्या बोल रखे इसने, इस पॉइंट की ए से डिस्टेंस और इसी पॉइंट की बी से डिस्टेंस इक्वल है, तो इनका स्क्वायर भी इक्वल होगा ना, P A square equal P B square, ताकि रूट हट जाए, ठीक है। तो पी ए डिस्टेंस निकालो, इन दोनों पॉइंट के बीच की डिस्टेंस, ठीक है। तो क्या आएगा, zero minus x square plus two minus y whole square plus three minus z whole square, okay, equal, अब पी बी डिस्टेंस और उसका स्क्वायर तो रूट हट जाएगा, two minus x whole square plus minus two minus y whole square plus one minus z whole square. अब इसको सोल्व करना है और सोल्व करने पर जो भी एक्स वाई जेड में रिलेशन आएगा वही रिक्वायर्ड लोकस होगा, ठीक है। ओके, तो क्या लिखूं मैं यहाँ पे, x square plus a minus b whole square expand कर दो, four plus y square plus sorry minus four y, ये फोर है, प्लस यहाँ पे भी a minus b whole square है, nine plus z square minus six z equal a minus b whole square four plus x square minus four x plus यहाँ पे क्या आएगा, ये देखो दोनों नेगेटिव हैं, नेगेटिव साइन मैंने कॉमन ले लिया, लेकिन उसका स्क्वायर था तो पॉजिटिव हो गया, और माइनस साइन मैंने कॉमन लिया तो दोनों पॉजिटिव हो गए, मतलब a plus b whole square है ये, फोर प्लस वाई स्क्वायर और प्लस टू ए बी यानी four y plus a minus b whole square one plus z square minus two z, ठीक है। अच्छा अब इनको सोल्व कर लो, एक्स स्क्वायर कैंसिल हो गया, वाई स्क्वायर भी कैंसिल हो गया, जेड स्क्वायर भी कैंसिल हो गया, तो बचा क्या, फोर भी कैंसिल हो गया, और देखो और कोई कैंसिल नहीं हो रहा, ठीक है। ये माइनस फोर एक्स इधर आएगा तो प्लस फोर एक्स, यहाँ पे माइनस फोर वाई और माइनस सिक्स जेड ये इधर आया प्लस टू जेड हो गया, तो माइनस फोर जेड बचा, ठीक है। वाई हो गया, जेड हो गया, एक्स हो गया, वाई हो गया। अच्छा ये कहाँ हुआ है अभी, इधर आएगा तो माइनस फोर वाई तो माइनस एट वाई हो जाएगा, ठीक है, और माइनस टू जेड ये भी हो गया। अब बारी आती है कांस्टेंट की, नाइन और ये फोर प्लस वन फाइव, इधर आएगा तो माइनस फाइव, कितना बचा प्लस फोर इक्वल जीरो। फोर सभी में डिविजिबल है, मतलब कॉमन ले लो और डिवाइड या फिर डिवाइड कर दो पूरे केस में फोर से। क्या आएगा आपके पास, x minus two y minus z plus one equal zero, ये वो लोकस होगा। ओके नेक्स्ट देखते हैं थर्टींथ।
देखो थर्टींथ में इसने क्या बोल रखा है, find the locus of a point P which moves in a, in such a way that two P A equal three P B, इसको फॉलो करना है हमको, ओके। और ए और बी के कोऑर्डिनेट आपको गिवन है और वो जो पॉइंट पी है ना उसका लोकस हमको फाइंड करना है, है ना। तो सबसे पहले मैं उसके कोऑर्डिनेट फाइंड कर ले, लेट कर लेता हूँ। लेट जो पी है ना उसके कोऑर्डिनेट एक्स वाई और जेड है, ठीक है। ए और बी के कोऑर्डिनेट गिवन है, चलो लिख लो, माइनस टू वन थ्री और बी क्या है हमारे, हमारे पास थ्री माइनस वन टू, ओके, ठीक है। अच्छा अब देखो हमको इस रिलेशन को फॉलो करना है, तो सबसे पहले पी ए डिस्टेंस निकाल लो, distance P A, distance formula apply करो। यहां पे क्या लिखूं मैं, minus two minus x whole square plus one minus y whole square plus three minus z whole square, distance P A आ गई, ठीक है। और पी बी ये भी निकाल लो, डिस्टेंस पी बी कितनी आएगी, पी पी ये रहा, बी ये रहा, ठीक है। Three minus x whole square minus one minus y whole square, ये माइनस है, plus two minus z whole square, ठीक है। अच्छा अब इसमें वैल्यू पुट कर दो, टू पी ए एक बार लिख लो इसको, इक्वल थ्री पी बी, यहां पे रूट भी आ रहे हैं ना, बोथ साइड आप स्क्वायर कर दो, यानी four P A square equal nine P B square, ठीक है। इसमें वैल्यू पुट करो तो four into P A square, मतलब विदाउट रूट लिखो इसको, विदाउट रूट लिखेंगे तो इसको सॉल्व भी कर दे साथ के साथ, ठीक है। तो ये क्या A, A plus B whole square create होगा यहां से, तो आपको मिलेगा four plus x square plus four x plus A minus B whole square one plus y square minus two y, A minus B whole square nine plus z square minus six z equal equal nine into P B square, इसका स्क्वायर, तो क्या आएगा nine plus x square minus six x, ये A plus B whole square create करके देगा, one plus y square plus two y, ये A minus B whole square create करके देगा, four plus z square plus minus sorry minus four z, ये फोर है, ठीक है। अच्छा अब देखो, अभी देखना क्या है, अभी तो मल्टीप्लाई भी करना है, इसको नाइन से इसको फोर से, ठीक है। तो ये आएगा four x square plus four y square plus four z square, ठीक है।
एक्स वाली टर्म इसको फोर से करो सिक्सटीन एक्स, वाई वाली term minus eight Y, Z वाली term minus twenty four Z, constant term चार और एक पाँच, नौ दस चौदह, फोर्टीन है ना, फोर्टीन इंटू फोर फिफ्टी सिक्स। यहाँ पे भी ऐसे ही करो, nine x square, nine y square, nine z square, ठीक है, ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया। एक्स वाली टर्म ये रही minus fifty four x, Y वाली टर्म ये रही एटीन वाई, जेड वाली टर्म माइनस फोर यानी माइनस थर्टी सिक्स जेड। अब कांस्टेंट नाइन टेन फोर्टीन हो गया ना, फोर्टीन फोर्टीन नाइन चार वन टू सिक्स, ठीक है। अब इनको सोल्व करो, इधर आएगा तो minus nine, sorry nine x square minus four x square five x square, ठीक है, nine minus four five y square, ऐसे ही फाइव जेड स्क्वायर मिलेगा। स्क्वायर वालों की कहानी खत्म, ठीक है। एक्स वाले देखो माइनस फिफ्टी फोर इधर आएगा तो माइनस सिक्सटीन, तो कितने हो गए सेवेंटी नेगेटिव। ऐसे ही वाई वाले में देखो, देखो ये इधर आके प्लस एट हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स। ऐसे ही जेड वाले में देखो ये इधर आके प्लस हो जाएगा, मतलब इसमें से ट्वेंटी फोर माइनस करेंगे तो माइनस का ट्वेल्व बचेगा जेड, और one twenty six minus fifty six तो बड़ा तो प्लस का है, बचेगा कितना सिक्स माइनस सिक्स जीरो और ये ट्वेल्व माइनस फाइव सेवन यानी सेवेंटी इक्वल जीरो। ओके, ये रिक्वायर्ड आंसर होगा। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को। Find the point in XY plane which is equidistant from these three points. Okay, तीन पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे कोई एक पॉइंट है, उसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, और वो पॉइंट एक्स वाई प्लेन में है। एक्स वाई प्लेन का मतलब क्या है, उसमें जेड कोऑर्डिनेट जीरो रहने वाला है, है ना। तो वो मैं लेट कर लेता हूं, लेट वो पॉइंट पी है, एक्स कोऑर्डिनेट होगा कुछ नहीं पता, फाइंड करेंगे, वाई भी होगा कुछ नहीं पता, फाइंड करेंगे, लेकिन जेड हमको पता है एक्स वाई प्लेन में जेड जीरो होता है ना। Be required point. Okay, according to question इनको ए बी सी लेट कर लो। ए है मेरे पास टू जीरो थ्री, बी है मेरे पास जीरो थ्री टू और सी, सी बी है मेरे पास जीरो जीरो वन, ठीक है। अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन इस पॉइंट की ए से डिस्टेंस यानी पी ए, इसी पॉइंट की बी से डिस्टेंस पी बी, इसी पॉइंट की सी से डिस्टेंस पी सी, तीनों इक्वल है, ठीक है। तो इनका स्क्वायर भी तो इक्वल होगा, मतलब P A square equal P B square, यहाँ पे ब्रैकेट लग रहा है प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट बी वाला, है ना। इससे पहले मैंने प्रोबेबिलिटी चैप्टर अपलोड किया था ना, इस वजह से वो हैबिट डली हुई है अभी।
और पी सी स्क्वायर, ठीक है। तो अब ये जो रिलेशन है ये मैं काम में ले रहा हूं, है ना, विदाउट रूट है क्योंकि स्क्वायर कर दिया ना मैंने, ओके। तो इस पॉइंट की ए से डिस्टेंस निकालो पहले, क्या आएगी, two minus x whole square plus zero minus y मतलब वाई स्क्वायर ही आएगा, थ्री माइनस जीरो मतलब नाइन इक्वल पी बी, इस पॉइंट की बी से डिस्टेंस जीरो माइनस एक्स मतलब एक्स स्क्वायर ही आएगा, और three minus y whole square, और जेड की बात करें तो टू माइनस जीरो मतलब टू, उसका स्क्वायर फोर। ऐसे ही पी सी, पी पॉइंट की सी से डिस्टेंस एक्स स्क्वायर आएगा, वाई स्क्वायर आएगा और वन आएगा, ठीक है। अब शुरू के दो, फर्स्ट और सेकंड, इनको ले लो, फिर इनको ले लो, या फिर इनको और इनको, लेकिन ले लो, है ना, तभी तो सोल्व कर पाएंगे। मैं इन दोनों को लेके सोल्व कर रहा हूं पहले, तो इसको मैं एक्सपेंड कर रहा हूं, केस फर्स्ट लिया मैंने, है ना, केस फर्स्ट मतलब ये और ये वाला, ठीक है। तो a minus b whole square expand कर रहा हूं, four plus x square minus four x plus y square plus nine equal x square plus nine plus y square minus six y plus four, okay. तो यहाँ पे ये कैंसिल, यहाँ पे ये भी कैंसिल, यहाँ पे ये भी कैंसिल, यहाँ पे ये भी कैंसिल, तो बचा क्या, four x minus six y, इधर आके पॉजिटिव हो गया, इक्वल जीरो, इधर कुछ नहीं है, टू कॉमन लेके जीरो करो, मतलब two x minus three y equal zero, इसका मतलब two x equal three y. एक रिलेशन ये आया हमारे पास, या तो ये काम आएगा या ये काम आएगा, ठीक है, काम किए हैं दोनों में से, इन दोनों में से कोई भी एक है, दोनों एक ही तो है, इसी से इसी को फाइंड किया, ठीक है। अच्छा केस सेकंड लो, ये तो केस फर्स्ट, केस सेकंड क्या कहता है, इन दोनों को सोल्व करो, है ना, इन दोनों को हम लेते हैं तो ले लो, तो फिर nine plus y square minus six y plus four x square plus y square plus one, x square y square cancel, यहां से वाई आ गया तो यहां पे पुट करेंगे एक्स आ जाएगा, बन गया काम, ठीक है। तो एक्स वाई नेगेटिव इधर आएगा तो positive x y, nine plus four thirteen, इधर आके माइनस वन हो गया, मतलब सिक्स वाई इक्वल ट्वेल्व, तो वाई की वैल्यू फाइनली क्या मिली, टू मिली, वाई की वैल्यू टू, इक्वेशन फर्स्ट में पुट कर दो, putting the value of y in equation first, करो भाई put, two x equal three into y two, तो ये डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, x की वैल्यू थ्री आएगी, है ना। और हमको क्या चाहिए था, x और y तो चाहिए था इस पी पॉइंट के लिए। So required point is Required, required point is coordinate क्या, three comma two comma zero, answer. Next जो क्वेश्चन नंबर 15 है, सेकंड लास्ट क्वेश्चन, उसको देखते हैं। Find the find the coordinates of a point which is equidistant from these four points. Okay, अब की बार चार पॉइंट से डिस्टेंस दे रखी ना, उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या होंगे जो इससे, इससे, इससे और इससे इक्वल डिस्टेंस पे है, है ना। तो उसको मैं लेट कर लेता हूं, लेट पी जिसके कोऑर्डिनेट क्या लूं, x comma y comma z be required point. Okay, इनको मैं मान लेता हूं ए बी सी डी है, A A zero zero, B zero B zero, C zero zero C and D zero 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 origin. Okay, according to question इस पॉइंट की चारों से डिस्टेंस इक्वल है, मतलब P A equal P B equal P C equal P D, तो इनका स्क्वायर भी तो इक्वल होगा, P A square equal P B square equal P C square equal P D square. Okay, ये पी, ओके ठीक है। तो यहां पे सबसे पहले मैं डिस्टेंस निकाल लूं पी ए, ठीक है, या फिर ऐसा करो, चलो अलग अलग निकाल लो अब की बार, डिस्टेंस पी ए निकालो, पी ए डिस्टेंस स्क्वायर है तो स्क्वायर भी निकाल लो ना, रूट हट जाएगा। तो पी की ए से डिस्टेंस विदाउट रूट यानी x minus a whole square plus y square plus z square. अब ये मत बोलना सर इसमें से इसको माइनस करो, बात एक ही है, स्क्वायर कर रहे हैं ना, ए माइनस एक्स कर लो चाहे एक्स माइनस ए, एक ही बात है, ठीक है। और, और क्या आएगा, पी बी, उसका स्क्वायर करो, तो पी बी, पी की बी से डिस्टेंस और उसका स्क्वायर मतलब विदाउट रूट, तो क्या आएगा x square plus y minus b square plus z minus zero मतलब जेड स्क्वायर, ठीक है, ये जेड स्क्वायर है। पी सी, पी की सी से distance x square plus y square plus z minus c whole square, P D x square plus y square plus z square, origin से डिस्टेंस, ठीक है। अच्छा, अब मैं इन दोनों को इक्वल लेता हूं, पहले इसको और इसको, P A square equal P B स्क्वायर, ठीक है। तो इन दोनों को इक्वल करें तो पहले मैं इसको एक्सपेंड भी कर देता हूं, x square plus a square minus two a x plus y square plus z square equal x square plus z square plus y square plus b square minus two b y, ठीक है। X square cancel, z square cancel, y square cancel, क्या आया, ए स्क्वायर माइनस इधर आएगा तो माइनस बी स्क्वायर, ये इधर आएगा तो plus two a b, sorry two a x, और ये ऑलरेडी नेगेटिव है टू बी वाई। इसको मैं लिख सकता हूं a minus b a plus b. यहां से कॉमन क्या आ रहा है, कॉमन कुछ नहीं है, ए एक्स और बी वाई है, तो इसको लिखने का फायदा नहीं हुआ, कोई बात नहीं, छोड़ दो, यहीं पे छोड़ दो। इक्वेशन फर्स्ट, इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। सेकंड इक्वेशन कब आएगा, अभी तो मैंने पी और पी बी को इक्वल लिया, अब मैं पी बी और पी सी को इक्वल ले रहा हूं, ठीक है। अच्छा एक चीज और देखो ना, यहां से इसको किसी के इक्वल ले लो आप, अगर मैं लास्ट वाले को ले लूं पहले पी सी स्क्वायर और पी डी स्क्वायर, तो देखो क्या मिलेगा। पी सी क्या है, ये वाला, एक्सपेंड करो इसको, एक्सपेंड करेंगे तो क्या आएगा, ब्लर हो रहा है, अब देखो P C P C P C P C ये रही, x square plus y square plus z square plus c square minus two c z, और इधर क्या है x square plus y square plus z square, तो x square y square z square cancel, बचा क्या c square equal to c z, तो एक c cancel, c equal to z, okay, तो यहां से जेड आ गया, जेड कितना आया सी अपॉन टू। इसका हमको कोई फायदा नहीं हुआ, इसका हमको कोई फायदा क्यों नहीं हुआ, क्योंकि यहां से मैंने जब इसके इक्वल इसको लिया तो एक कोऑर्डिनेट मेरे को मिल गया z, तो मैं इसी को दूसरे के इक्वल लूंगा तो दूसरा कोऑर्डिनेट आएगा, इसी को इसके इक्वल लूंगा तीसरा कोऑर्डिनेट आएगा, तो इसको लेने से कोई फायदा नहीं हुआ ना, ठीक है, ओके, ये तो हमारे लिए पॉजिटिव पॉइंट है, अच्छी बात है ये तो। मैंने इसको लिया लास्ट टू को, अब लास्ट वाले को इसके साथ ले लो, P B square equal P D square, ठीक है, पी बी स्क्वायर मतलब इसको एक्सपेंड करो, x square plus y square plus b square minus two b y plus z square equal P D square, P D क्या है, ये रहा, x square plus y square plus z square cancel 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 cancel, यानी यहां से क्या आएगा बी इक्वल टू वाई, एक भी कैंसिल हो जाएगा, ओके, तो वाई की वैल्यू क्या आई b upon two, okay, z आ गया, वाई आ गया, ठीक है, बच्चा क्या एक्स, तो एक्स कब आएगा जब मैं इसको इसके इक्वल लूंगा, ठीक है, देखो तो तीसरा केस क्या, P A square equal P D square, ठीक है। तो पी ए है मेरे पास ये वाला, इसको एक्सपेंड करके मैं यहां पे लिख रहा हूं x square plus A square minus two A x plus Y square plus Z square equal P D square x square plus Y square plus Z square, cancel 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 cancel. यहां से क्या आया, ए कॉमन लो, A minus two x equal zero, A को जीरो कर दो तो ए इक्वल टू एक्स, तो यहां से एक्स की वैल्यू क्या आई, ए अपॉन टू। हमको क्या चाहिए थे, हमको पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट, पी हमने किसको लेट किया, एक्स वाई जेड को लेट किया है ना, तो एक्स वाई जेड की वैल्यू मेरे को मिल चुकी है। सो पी पॉइंट क्या होगा, एक्स यानी A upon two, Y B upon two, Z C upon two, required answer. Okay, इस एक्सरसाइज का लास्ट क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं अब। Find the locus of a point which moves such that the sum of its distances from points A and A is a constant equal to 2a। कोई एक पॉइंट है, है ना, और उस पॉइंट के कोऑर्डिनेट मैं लेट कर लेता हूं, let P x comma y comma z be required point. Blur हो रहा है, ओके, रिक्वायर्ड पॉइंट, ठीक है। अब ये कह रहा है कि इस पी पॉइंट की ए से बी से जो डिस्टेंस आएगी, इस पी पॉइंट की ए से डिस्टेंस और इस पॉइंट की बी से डिस्टेंस, उन दोनों का सम किसके इक्वल है, टू ए के इक्वल है। ओके, मतलब ए और बी लिख लो आप, ए क्या है जीरो जीरो और माइनस अल्फा, बी है जीरो जीरो अल्फा, ठीक है, अल्फा ये। ओके, तो ये कह रहा है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन पी की ए से डिस्टेंस, पी की बी से डिस्टेंस, दोनों का सम टू ए के इक्वल है, कांस्टेंट है ए टू ए, ये डिस्टेंस कांस्टेंट डिस्टेंस है टू ए, ठीक है। ओके, तो मैं स्क्वायर कर देता हूं, ऐसा करो यहां पे ये भी रूट में ये भी रूट में, एक रूट वाले को इधर ट्रांसफर कर दो आप, है ना, थोड़ी कैलकुलेशन इजी हो जाएगी। मतलब P A equal two A में से माइनस कर सकते हैं पी बी। अब बोथ साइड आप स्क्वायर कर दो, पी ए स्क्वायर इक्वल, इधर आप स्क्वायर करोगे तो क्या आएगा, ए स्क्वायर मतलब four A square plus B square मतलब P B square minus two A B, तो two into two A four A into P B. अब इसमें वैल्यू सब्सटीट्यूट करो आप, ठीक है, या फिर, या फिर अब भी ये रूट का आएगा तो और इसको सोल्व कर लो, इस टर्म को इधर ले आओ, पॉजिटिव हो जाएगी, four A into P B positive हो गई है। इधर क्या था, four A square plus P B square, और ये टर्म इधर आएगी तो माइनस पी ए स्क्वायर, ठीक है।
मैं तो ऐसा कहता हूं कि पहले आप इसमें वैल्यू पुट कर लो, कुछ टर्म्स कैंसिल हो जाएंगी, उसके बाद इसका स्क्वायर करेंगे बोथ साइड, ताकि इसका भी रूट हट जाए। ठीक है, वैल्यू पुट करो आप, four a into P B, P की बी से डिस्टेंस निकालो, x minus zero square plus y minus zero square plus z minus alpha whole square. तो क्या लिखूं मैं यहाँ पे, x square plus y square plus z minus alpha whole square, और यहां पे पी भी है, स्क्वायर नहीं है, मतलब रूट के अंदर। ठीक है, equal four a square, okay, plus P B square, P B क्या है, पी बी मतलब इसी का स्क्वायर। ठीक है, तो इसी का स्क्वायर करेंगे तो क्या आएगा, x square plus y square plus, इसको एक्सपेंड भी कर लो, z square plus alpha square minus two z alpha, okay, minus P A square, इसकी ए से distance x square plus y square plus z plus alpha whole square, x square plus y square plus z plus alpha whole square. ठीक है, ओके, फोर ए इंटू रूट के अंदर क्या है, इसको एक्सपेंड कर लो, चलो, है ना, x square plus y square plus, यहां पे क्या आएगा, z square plus alpha square minus two z alpha, ठीक है, equal four a square plus x square plus y square plus z square plus alpha square minus two z alpha. आगे माइनस है, साइन चेंज कर दो, रुको, माइनस एज इट इज, इसको एक्सपेंड नहीं किया अभी, है ना, x square plus y square plus z square plus alpha square plus two z alpha, ठीक है, टू जेड अल्फा, ओके। अब यहां पे देखो क्या मिल रहा है हमको, फोर ए और ये term as it is, x square plus y square plus z square plus alpha square minus two z alpha. इधर क्या है, four a square plus x square plus y square plus z square plus alpha square minus two z alpha. अब माइनस से साइन चेंज कर दो आप, माइनस की वजह से, minus x square minus y square minus z square minus alpha square minus two z alpha. ठीक है, कैंसिल करो, कैंसिल करो, अल्फा स्क्वायर भी कैंसिल हो गया, क्या बचा, माइनस के फोर जेड अल्फा और प्लस फोर ए स्क्वायर, और इधर फोर ए इंटू रूट वाला। ठीक है, फोर कॉमन आ रहा है, यहां भी है, फोर को भी हटाओ, क्या बचा, ए और रूट के अंदर x square plus y square plus z square plus alpha square minus two z alpha. इधर क्या है, फोर मैंने कॉमन ले लिया, a square minus z alpha. अब आप बोथ साइड स्क्वायर कर दो, ठीक है, तो यहां पे आएगा ए स्क्वायर और ये रूट हट गया, मतलब x square plus y square plus z square plus alpha square minus two z alpha, और इधर क्या आएगा, a square minus z alpha whole square, ये हमको मिलेगा, ठीक है, ओके। अब इसको अंदर मल्टीप्लाई करो और इसको एक्सपेंड करो, a square x square plus a square, a को अंदर मल्टीप्लाई कर दे क्या, रहने दो, मत करो, ए तो सभी में है ना। ऐसा करो इस ए स्क्वायर को इधर ट्रांसफर कर दो आप, ठीक है, मतलब x square plus y square plus z square plus alpha square minus two z alpha, और इस ए स्क्वायर को मैं इसके अपोन में लेके आ गया। यहां पे तो किसी से कैंसिल नहीं होता, लेकिन यहां पे इसके अपोन में आएगा तो कैंसिल तो होगा ना, ठीक है। अब इसको आप एक्सपेंड कर लो, क्या आएगा, a four plus z square alpha square minus two a square z alpha, ठीक है, ओके। देखो अब ये टर्म हमको मिली हुई है, यहां पे इस अल्फा सॉरी ए स्क्वायर से डिवाइड कर दो इन तीनों, तीनों में separate, x square plus y square plus z square plus alpha square minus two z alpha equal, जब इससे मैं इसमें डिवाइड करूंगा तो ए स्क्वायर बचेगा, और इसमें करूंगा तो एज इट इज आएगा z square alpha square upon a square, इसमें डिवाइड करूंगा तो a square cancel, two z alpha. अब फायदा ये हुआ, ये इससे कैंसिल हो गया है ना, ओके। अच्छा अब और क्या, अब और क्या हो सकता है वो देखो, आप ऐसा करो इस जेड स्क्वायर वाली टर्म को इस जेड स्क्वायर वाले के पास ले आओ, ठीक है, यानी x square plus y square plus z square, और ये इधर आया तो minus z square alpha square और नीचे ए स्क्वायर था, इधर क्या था ए स्क्वायर, और ये प्लस अल्फा स्क्वायर इधर आके माइनस हो गया अल्फा स्क्वायर, ठीक है, ओके। देखो अब यहां से जेड स्क्वायर कॉमन आ रहा है, है ना, x square plus y square plus, मैंने यहां से जेड स्क्वायर कॉमन ले लिया तो अंदर बचा one minus alpha square upon a square, ठीक है, इधर क्या है a square minus alpha square, okay. इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई कर लो तो क्या आएगा, x square plus y square plus z square into a square minus alpha square, नीचे ए स्क्वायर, इधर a square minus alpha square, ठीक है।
अच्छा ये टर्म हमको मिल गई है। अब इस alpha square minus, sorry a square minus alpha square से कंप्लीट में डिवाइड कर दो। ओके, तो इसके अपॉन में आएगा और इसके अपॉन में आएगा तो कैंसिल करेगा। ओके, मतलब x square plus y square upon alpha square plus minus a square, sorry a square minus alpha square, इससे मैं डिवाइड कर रहा हूं कंप्लीट इक्वेशन में, और यहां पे जब मैं डिवाइड करूंगा तो इससे कैंसिल हो जाएगा, बचेगा क्या, z square upon a square और इधर वन, ये रिक्वायर्ड आंसर। ठीक है, अगर आप आंसर मैच करना चाह रहे हैं तो मैंने इतना सिंप्लीफाई किया। आप ज्यादा से ज्यादा क्या कर सकते थे, सिंप्लीफाई करके जो टर्म लास्ट में आ रही थी ये वाली, बस यहां तक छोड़ दो, मतलब ये वाली यहां तक छोड़ सकते हो आप, तो भी आपका आंसर राइट माना जाएगा। ठीक है, सिंप्लीफाई कर देते हो तो बहुत अच्छी बात है। ओके, इसी के साथ आपकी exercise 12.2 complete. Thank you.